लेटस कबरे पाने के लिए सब्सक्राइब करिए हमारी चैनल को दबाईए इस घंटी के बटन को पाएं लेटस कबरे सबसे पहले 72 साल की उम्र में बनी मा फिर जो हुआ उसे जानकर यकीन नहीं कर पाऊगे विज्ञान कहता है 40 की उम्र पार होने के बाद मा बनना ना मुम्किन है लेकिन इस बात को घलत साबित करते हुए पंजाब की रहने वाली 72 साल की महिला ने एक बच्चे को जन्म दिया है दरसल जलमिंदर कर नाम की महिला ने मान भी ये तकनीक का सहारा लेकर मां बनने का सौभाग्यक पाए है लेकिन उन्हें अभी बहुत मुश्किलों का सामना करना पड़ रहा है पंजाब के एक प्राइवेट हास्पिटल में जलमिंदर 21 मार्च को एक बच्चे को जन्म दिया है जलमिंदर कहते हैं मां बनने पर उन्हें जितना खुशी आज मिल रही है इतना खुशी आज तब कभी नहीं मिली थी इसलिए उन्होंने बच्चे का नाम अर्मान रखा है लेकिन जलमिंदर कहते हैं अभी उन्हें काफी मुश्किलों का सामना करना पड़ रहा है इसलिए जलमिंदर टीन महिनों से बच्चे को दूध नहीं पिल ला रहे हैं जिसके चलते अर्मान के शरीर काफी कमजोर हो गया है जलमिंदर अब 72 साल की हो चुकी है इसलिए उन्हें अक्सर बीपी और जोडों की दर्द की वजह से परेशान रहती हैं इसलिए जलमिंदर बच्चे का ख्याल नहीं रख पा रहे हैं जलमंदर के मुताबिक उन्होंने ज जिन्ता का कारण है इसलिए वेह समय समय पर डॉक्टर के पास चेकप के लिए लेड़ा रहे हैं आपको बता दे जलमिंदर और उनके 89 वर्ष ये पती महिंदरा सिंको शादी के बाद करीब 40 साल बाद संतान की प्राप्ती हुई है दोस्तों आप इसके बारे में क्या कहना चाते हो हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताना है जानकारी अच्छी तो लाइक कर देना और अपने दोस्तों के साथ शेर कर देना और आगे भी ऐसे ही रोचक जानकारी पाने के लिए हमारे अकाउंट को पॉलो कर देना